नमस्कार, मैं हूं vidya shanker tiwari, India news के डिजिटल चैनल InKhabar के लिए। राजनीति में एक दूसरे पे वार करना स्वाभाविक है और संसदीय प्रणाली में जब आप चुनाव लड़ने के लिए उतरते हैं तो अपने विरोधियों पे आप राजनैत-, राजनैतिक वार करते हैं, लेकिन यही वार, पलटवार जब बिलो बेल्ट होने लगता है तो उसे अच्छा नहीं माना जाता है। अब देखिए, पहले प्रियंका गांधी की जब, अ, सक्रिय राजनीति में एंट्री हुई, उन्हें महासचिव बना करके पूर्वी उत्तर प्रदेश का चार्ज दिया गया। उसके बाद उन्हें दुर्गा के अवतार में दिखाया गया, कुंभ मेले के रास्तों में उन्हें दुर्गा के अवतार के रूप में पेश किया गया। वहाँ तक भी ठीक है कि कार्यकर्ताओं ने जोश में उन्हें दुर्गा बताया, ये समर्थक ऐसा करते रहते हैं। लेकिन 3 फरवरी को पटना में जो जन आकांक्षा रैली होने जा रही है, उसमें जो है राहुल को रामावतार में दिखाया गया है। यहाँ तक भी ठीक है कि आप अपने नेता को भगवान बनाइए, आपकी मर्जी, लेकिन गांधी मैदान के बाहर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को रावण के अवतार में दिखा करके और उन पे जो है उनको राहुल गांधी को तीर चलाते हुए दिखाया गया है। अब इसके बाद वहाँ पे डिस्प्यूट बढ़ गया है। बीजेपी और कांग्रेस समर्थक इसको लेकर के आमने सामने आ गए हैं, बल्कि राहुल के और प्रियंका के इस अवतार को लेकर के कि उनको भगवान के रूप में दिखाया जा रहा है, कोर्ट में जो है परिवाद भी दाखिल हो गया है। तो खास बात यह है कि नेता भी ये जानते हैं और समर्थक भी ये जानते हैं कि जो कुछ भी कर रहे हैं, यदि उससे किसी की भावनाएं आहत होती है तो वो कोर्ट में उसको चैलेंज किया जा सकता है, उसके लिए सज़ा का भी प्रोविज़न है। इसके बावजूद वो नेता या कार्यकर्ता हैं कि मानते नहीं और वो अपने को बढ़ा चढ़ा करके अपने नेता को दिखाते रहते हैं। पटना रैली के बारे में खास बात यह है कि उसमें एनडीए की, उसमें जो भी महागठबंधन के घटक दल हैं वो उसके सभी के सभी नेता आएंगे और पटना में जो सीटों के लेकर के बार्गेनिंग चल रही है उसके मद्देनज़र ये कांग्रेस का एक तरह से स्ट्रेंथ शो है, क्योंकि प्रियंका गांधी के आने के बाद, सक्रिय राजनीति में आने के बाद पटना में ये जो रैली होने जा रही है उस स्ट्रेंथ शो के रूप में ही कांग्रेस पेश कर रही है, क्योंकि उसका जो वहाँ पे आरजेडी से सीटों को लेकर के तनातनी है उसके मद्देनज़र कांग्रेस को ये लग रहा है कि यदि वो स्ट्रेंथ शो कर ले जाते हैं मन मुताबिक तो सीटों की बार्गेनिंग में उसे आसानी रहेगी। इसके अलावा कुछ नेताओं को भी शामिल कराने की तैयारी है वहाँ के, उसमें से कुछ बाहुबली नेता भी हैं, ताकि कांग्रेस वहाँ पे मजबूत हो और यदि ये नौबत आए कि यूपी की तरह उसे अलग होकर के बिहार में भी चुनाव लड़ना पड़े तो वो चुनाव लड़ सके। अब देखते हैं कि राहुल गांधी के भीड़ में की रैली में कितनी भीड़ उमड़ती है और उसका क्या संदेश जाता है। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल InKhabar। उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में जा कर के उसमें अपना सुझाव ज़रूर लिखें। Thank you.